कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें कि मैंने आपको क्लियर कट बताया था कि 94 लोन एप्लीकेशन को पूरे तरीके से गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है। उसके बाद में आप में से कई व्यक्तियों ने मुझे ईमेल भी किए, Comment भी किए कि वो कौन-कौन सी एप्लीकेशन है जो पूरे तरीके से बैन हुई हैं। मैंने अपनी रिसर्च स्टार्ट की तो मैंने पाया वो जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन बैन हुई हैं उनकी डिटेल अभी प्रॉपरली अपडेटेड नहीं है। मैंने कुछ आर्टिकल्स के माध्यम से जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की, मैंने पाया सिर्फ दो एप्लीकेशन की अभी डिटेल आ रही है कि उनमें से लेज़ी पे पूरे तरीके से बंद हुई है, उनमें से किस फाइनेंस बंद हुई है। लेकिन मैं किसी बात की पूरे तरीके से अभी पुष्टि नहीं करता हूं कि लेज़ी पे एप्लीकेशन बंद हो गई है या kissht finance loan application बंद हो गई है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आपको अपनी वीडियोस के माध्यम से बता दूंगा। गाइज, आपको मैं बताना चाहूँगा इन मोबाइल लोन एप्लीकेशंस को क्यों बैन किया गया है। इनके जो कनेक्शंस थे पूरे तरीके से चाइना से थे। मैं पिछले काफ़ी वक्त से ऐसी मोबाइल लोन एप्लीकेशंस पर वीडियोस बना रहा हूँ, लोगों को अवेयर कर रहा हूँ, एजुकेट कर रहा हूँ कि भाई आप किसी ऐसी फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से किसी प्रकार से कोई लोन ना लें, क्योंकि इनका जो संबंध है ये चाइना से है, ये फ्रॉड हैं, ये फर्जी हैं। बहुत सारे व्यक्ति मेरी बातों पर ट्रस्ट कर लेते हैं और बहुत सारे व्यक्ति ट्रस्ट नहीं करते हैं, उनको लगता है ये गलत बोल रहा है। लेकिन जब वो ऐसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से किसी भी प्रकार का कोई लोन लेते हैं और उनको पता लगता है कि उनका डेटा पूरे तरीके से एक्सेस कर लिया गया है, उनकी गैलरी वगैरह, उनके फ़ोटोज़ वगैरह, और उनको पूरे तरीके से मॉब बना करके उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है, जब जा करके उन लोगों को समझ में आता है। मेरे दोस्त, आपको एक बात पूरे तरीके से समझनी होगी, सोचनी होगी। देखिए, ये जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन है जितनी भी, ये आपको आपके पैन कार्ड, आधार कार्ड पर ही आसानी से लोन देती हैं। किसी प्रकार से आपसे ना तो कोई ये, अ, इनकम का प्रूफ मांगती हैं, आपसे पैन कार्ड, आधार कार्ड मांगती हैं, लेकिन आपका पूरा डेटा कलेक्ट करके उसको ये सेल भी करती हैं, जिसका उदाहरण आप लोग देख सकते हैं कि सरकार ने कितना तगड़ा इन पर एक्शन लिया है। और ये एक्शन आज ही नहीं हुआ है, पिछले काफ़ी वक्त से ऐसे एक्शंस होते आ रहे हैं। हम उनको अपनी वीडियोस के माध्यम से कवर्ड भी कर रहे हैं। देखिए, हमारा उद्देश्य यही होता है कि किसी प्रकार से हमारे देशवासियों को नुकसान ना हो, किसी प्रकार से आपको कोई हानि ना पहुंचे, किसी प्रकार से आपको कोई दिक्कत ना हो, ये हमारा उद्देश्य होता है। आप में से बहुत सारे व्यक्तियों का ये क्वेश्चन होगा कि अगर लेज़ी पे और किस्त फाइनेंस को बंद कर दिया गया है, क्या इनका हम पेमेंट करें या ना करें। देखिए, आपके जो लोन्स वगैरह हैं वो तो प्रॉपर चलते रहेंगे। अब वो डिपेंड करता है कि ये रिकवरी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उन पर डिपेंड करता है, राइट। एक बात आप ध्यान रखिएगा, अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे आपके सिबिल में ही इम्पैक्ट तो दिखाएगा ही, राइट। लेकिन आगे की सर्विसेज ये पूरे तरीके से नहीं दे पाएंगे लोगों को। ये बात आप अच्छे तरीके से जितना जल्दी हो सके उतना समझें। और हाँ गाइज, आप ये ना सोचें कि RBI registered mobile loan application है तो वो गलत नहीं करेगी। आप RBI registered mobile loan app से भी किसी प्रकार का कोई लोन ना ही लें तो बेहतर है। मैं आपको यही रिकमेंड करता हूँ, मेरा ओपिनियन यही है इन एप्लीकेशंस को लेकर के। आप किसी भी एप्लीकेशन को उठा के देख लीजिएगा, आपकी परमिशन वो कलेक्ट करती ही करती है। आपके मोबाइल की हर एक परमिशन कलेक्ट करती है, जो करना चाहे वो कर सकती है। भारत सरकार इन पर एक्शन लेने में लगी हुई है। आप भी पूरे तरीके से अपना सहयोग करें, अपनी रिसर्च जारी रखें और अगर आपको भी लगता है कि किसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन के जो कनेक्शन है वो चाइना से हैं, तो गाइज़ आप पूरे तरीके से इंडियन गवर्नमेंट को अपडेट करें, आईटी मिनिस्टर को अपडेट करें उनके Twitter अकाउंट पर जाकर के, और जितना आप ट्वीट करेंगे उतना बेहतर है। गाइज़ आप मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैंने अपने Twitter अकाउंट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप मुझे मेरे Facebook पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। सभी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल मिल जाएंगे। और Twitter पे जितना हो सके आप ट्वीट करके अपनी समस्याएं बताएंगे और हम उसको रिट्वीट करेंगे, उतना बेहतर है, उतना सरकार भी अच्छे तरीके से एक्शन ले पाती है। और गाइज़ मेरा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिलेगा मिलेगा, साथ ही वीडियो के पिन Comment सेक्शन में भी मिल जाएगा। आप मेरे telegram channel को भी पूरे तरीके से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, छोटे-छोटे अपडेट मैं वहाँ पर लेकर के आता रहता हूँ। तो गाइज़ अभी ये क्लियर पिक्चर नहीं हुई है कि लेजी पे बंद हुआ है या kissht फाइनेंस बंद हुआ है, क्योंकि अभी जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ पूरे तरीके से ये जो लोन एप्लीकेशन है वो प्ले स्टोर पर एप्लीकेबल है। धन्यवाद।